तो आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में दोस्तों मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको जानकारी देने वाला हूं ABCID को रिलेटेड। ABCID में आपको क्रिएट करते समय आपको एडमिशन ईयर डालना होता है और आइडेंटिटी टाइप, आइडेंटिटी वैल्यू, ये क्या आपको फिल करना होगा, क्या सिलेक्ट करना, क्या सही होगा, आपको इस वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस आपको मैं बताने वाला हूं। तो चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, इससे ऑनलाइन अपडेट आपको ABCID के रिलेटेड मिलती रहेगी। तो दोस्तों ABCID एक ऐसा कार्ड हो गया है, इसके बिना आपका ना एडमिशन हो पाएगा, ना आप एग्जाम दे पाएंगे, ना आप पढ़ाई कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखिएगा, आपके लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ABCID बनाने से पहले आपको डिजीलॉकर ऐप को डाउनलोड कर लेना है। डिजीलॉकर ऐप को डाउनलोड करना दोस्तों आपको यहाँ पर डिजीलॉकर पे एक अकाउंट बनाना होता है। अकाउंट कैसे बनाते हैं इसके लिए आईडी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाके देख लेना। उसका दोस्तों आपको इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पर जो भी आपका नाम होता है, आधार कार्ड पे वो शो होता है, आपकी फोटो यहाँ पर दिख जाती है। अब यहाँ पर ABCID आपको बनाने के लिए आपको यहाँ पर सर्च का एक आइकन मिलता है, सर्च का आइकन मिलता है। इसको यहाँ पर सर्च फॉर डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर एक बार क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों एक बार और आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर हम क्लिक कर, यहाँ पर दोस्तों आपको लिखना है ABC। ABC लिखते ही दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर ABC ID card यहाँ ऑप्शन आ जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर जो भी आपने डिजीलॉकर पे अकाउंट बनाया या आधार कार्ड पे आपके नाम है वो यहाँ पर शो होगा, डेट ऑफ बर्थ है, आपका जेंडर शो होगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको पॉइंट वाली बात है, ये आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ये आपको यहाँ पर इस वीडियो को बिना स्किप किए यहाँ पर लास्ट तक देखिए तभी यहाँ पर फिल कर पाएंगे। एडमिशन ईयर आपको सिलेक्ट करना होता है। अब यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर एडमिशन ईयर आपका 2013 तक का यहाँ पर दिया गया है। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि एडमिशन आपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी में, दोनों प्रोसेस सेम रहेगा। कॉलेज या यूनिवर्सिटी में आप पढ़ाई कर रहे हैं, एडमिशन आपने कराया था 2015 में कराया था एडमिशन, या 2017 में कराया था, या 2018 में, किसी भी ईयर में आपने कराया था और उसी कॉलेज में या उसी यूनिवर्सिटी में आप सेम पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर दोस्तों अपना पुराना वाला ईयर है वही सिलेक्ट करना ABCID में। अब ये 2023 उन्हें सिलेक्ट करना है जो नया एडमिशन कराते हैं स्टूडेंट, उन्हें दूसरे कॉलेज में अगर उन्होंने नया एडमिशन कराया है तो वो 2023 सिलेक्ट करेंगे। अगर वह पुराने वाले कॉलेज में उन्होंने एडमिशन कराया है तो वो अपना पुराना वाला ही ईयर डालेंगे, आपको 2023 नहीं डालना है, आपको अपना पुराना वाला। अब यहाँ पर अपने सेम कॉलेज में यहाँ पर 2023 तक पढ़ाई किया तो आप यहाँ पर 2017 वाला डालेंगे, 2023 वाला नहीं डालेंगे। अब यहाँ पर 2023 वाला उन्हें डालना है जो यहाँ पर अब इस कॉलेज से दूसरे कॉलेज में एडमिशन, नया एडमिशन करा लिए हैं, उन्हें 2023 डालना है, आपको फिल नहीं करना है, ठीक है। आप अपना पुराना वाला डालेंगे एडमिशन ईयर, तो समझ गए होंगे मेरी बात से। आपको यहाँ पर हम पुराना वाला 2017 में एडमिशन हमने कराया था। उसका दोस्तों आपको यहाँ पर आता है आइडेंटिटी टाइप में आइडेंटिटी टाइप को इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब आइडेंटिटी टाइप में यहाँ पर रोल नंबर का ऑप्शन आ जाता है। अब यहाँ पर बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज जाते हैं रोल नंबर क्या डालना है, तो 2017 वाला रोल नंबर डालें या 2023 वाला रोल नंबर डालें। तो आपको मैं कहूँगा दोस्तों, मान लीजिए यहाँ पर 2017 यहाँ पर एडमिशन आपने सेलेक्ट कर दिया। अब रोल नंबर आप यहाँ पर नया वाला भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास पुराना वाला याद है तो पुराना वाला भी डाल सकते हैं। दोनों में से कोई एक रोल नंबर आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। अगर आपके पास रोल नंबर नहीं है, बहुत से स्टूडेंट के पास रोल नंबर नहीं है तो रजिस्ट्रेशन नंबर उनके पास है, रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर सकते हैं, सिलेक्ट कर सकते हैं। जिनके पास रजिस्ट्रेशन नंबर भी नहीं है वो इनरोलमेंट नंबर सेलेक्ट कर सकते हैं। जिनके पास इनरोलमेंट नंबर भी नहीं है, ये न्यू एडमिशन वाला उन लोगों के लिए ऑप्शन है जो 2023 में नया एडमिशन कराते हैं किसी अदर कॉलेज या यूनिवर्सिटी में, उन्हें न्यू एडमिशन सेलेक्ट करना है। ये नॉन वाला तो किसी भी कैटेगरी में नहीं आता है, आपको इन चारों ऑप्शन को ही लेना पड़ता है। तो यहाँ पर आपके पास रोल नंबर है या रजिस्ट्रेशन नंबर है या इनरोलमेंट नंबर है, तीनों में से आप कोई सिलेक्ट कर सकते हैं। और जो स्टूडेंट यहाँ पर नया एडमिशन लिए हैं उनके पास रोल नंबर अगर नहीं मिला है तो यहाँ पर न्यू एडमिशन सिलेक्ट करेंगे। अगर रोल नंबर मिल गया है तो वो यहाँ पर रोल नंबर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चलिए हम रोल नंबर सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आइडेंटिटी टाइप में अब जो यहाँ पर आप सिलेक्ट करते हैं वही आपको यहाँ पर फिल करना होता है। आइडेंटिटी वैल्यू में, आइडेंटिटी वैल्यू में आपको वही फिल करना होता है जो आइडेंटिटी टाइप में आप सिलेक्ट करते हैं। तो आप मेरी बात से समझ गए होंगे दोस्तों। अब यहाँ पर हम अपना रोल नंबर हमने सेलेक्ट किया तो रोल नंबर हम यहाँ पर फिल करेंगे। उसका दोस्तों यहाँ पर नीचे आ जाता है इंस्टीट्यूशन नेम, तो इंस्टीट्यूशन नेम को आपको इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको खुल गया इंस्टीट्यूशन नेम, यानी जितने भी यहाँ पर पूरे इंडिया के सारे यूनिवर्सिटी और कॉलेज का यहाँ पर नाम शो हो गया। अब आपको क्या सिलेक्ट करना है, तो मैं दोस्तों अगर आपका यूनिवर्सिटी या कॉलेज का इन दोनों में से अगर कोई भी नाम नहीं है, जिनका कॉलेज का नाम नहीं है या यूनिवर्सिटी का नाम नहीं है, वो अगर यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहे हैं तो ABC university select करके ABC ID को क्रिएट कर सकते हैं। और जो कॉलेज में पढ़ रहे हैं वो ABC NSS college को सिलेक्ट करके अपनी ABC ID create कर सकते हैं। क्योंकि आपको नेशन फॉर्म फिल करना होता है तो आपको ABC ID number लगता है, तो आपको इमरजेंसी में ABC ID बनाने के लिए ये ऑप्शन आपके लिए सही होगा। अगर दोस्तों आपके पास अगर आपका नाम कॉलेज यूनिवर्सिटी का नाम है तो मैं दोस्तों कहूँगा कि आप अपना कॉलेज यूनिवर्सिटी का नाम ही यहाँ पर डालें, कोई अदर नाम ना डालें, क्योंकि आप यहाँ पर गलती करते हैं तो आपको बहुत सी परेशानियाँ आती है, आगे चल के लाइफ में आएगी। तो अब मैं रिक्वेस्ट करूँगा अपना नाम सही से ढंग से इसमें आप देखें और सही से यहाँ पर चुनें, अपना जो आपका यूनिवर्सिटी या कॉलेज का नाम है वो आप यहाँ पर सही से फिल करें। और दोस्तों यहाँ पर बहुत से कमेंट आ रहे हैं कि मेरा कॉलेज का नाम है, यूनिवर्सिटी का नाम नहीं है। तो मैं दोस्तों कहूँगा अगर आपका कॉलेज का यूनिवर्सिटी का दोनों में से कोई एक नाम आपको यहाँ पर मिल रहा है तो आप वही सिलेक्ट करके अपनी ABCID को क्रिएट कर सकते हैं। ये नहीं कि आप कॉलेज में पढ़ रहे हैं और यूनिवर्सिटी का नाम शो हो रहा है तो हम कॉलेज का नाम हमारा नहीं शो हो रहा तो हम कॉलेज नहीं सिलेक्ट करें। आपका जो भी सिलेक्ट यहाँ पर शो हो रहा है, कॉलेज का हो रहा है या यूनिवर्सिटी का हो रहा है, आप सिलेक्ट करके अपनी ABCID को क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम अपना क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए आपको मैं डेमो बताता हूँ दोस्तों कि आप यहाँ पर आपको कोई दिक्कत परेशानी ना हो, आप सही तरीके से ABCID को क्रिएट कर लें। चलिए हम यहाँ पर ABC university को सिलेक्ट करेंगे हम। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ABC university हमने सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर इसी प्रकार से सिलेक्ट कर लेंगे उसको। दोस्तों यहाँ पर आपको गेट डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना है या थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा। चलिए हम वेट कर लेते हैं। अब यहाँ पर फेचिंग होता है ABC ID card. अब फेचिंग होकर दोस्तों यहाँ पर कई बार ABC ID card में यहाँ पर गलत यहाँ पर अपडेट भी शो होता है, जो आधार कार्ड पे होता है वो नहीं शो होता है, तो आपको घबराना नहीं है। अब यहाँ पर आपका हमारा ABC ID fetching हो गया है। अब स्क्रॉल करके हम नीचे चलते हैं। आपको यहाँ पर इस प्रकार से ऑप्शन नहीं आता है, यहाँ पर 3 बिंदु जो दिखती है ये नहीं आता है, तो आपको क्या करना है, आपको बैक करके दोबारा से आ जाना है इस ऑप्शन पे, आपका शो हो जाएगा यहाँ पर 3 बिंदु। चलिए हम बैक हो जाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर हमने बैक किया और यहाँ पर हमारी 3 बिंदु आ गई। अब यहाँ पर हमारा ABC ID create हो गया है। तो अब यहाँ पर ये 3 जो बिंदु दिख रही है इस पर एक बार क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जब भी आपको ABC ID में कोई करेक्शन अगर करना हो तो आपको यहाँ पर डिलीट करने का ऑप्शन मिलता है। अगर गलत आपने इन्फॉर्मेशन फिल कर दी है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा गलत इन्फॉर्मेशन आप ना फिल कीजिएगा ABC ID में। अगर कर दी है इमरजेंसी में तो आपके यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन मिल जाता है, आपको यहीं से डिलीट करना भी होता है। अब दोस्तों यहाँ पर जब भी आपको ABC ID में अपडेट कोई कराते हैं तो आपको रिफ्रेश करने का ऑप्शन मिल जाता है। आप अपने ABC ID में रिफ्रेश करके जो भी आपने आधार कार्ड पर अपडेट कराते हैं वो आपको रिफ्रेश करने के बाद दोस्तों ABC ID में आपको शो हो जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों PDF का ऑप्शन आ गया है, यहाँ पर हम PDF यहाँ पर इस पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर हमारा ABC ID card generate हो गया है। दोस्तों मेन यहाँ पर पॉइंट मैंडेटरी आपका जो है ABC ID card number, जो आपका यहाँ पर 12 अंक का ABC ID card number होता है, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी नंबर से आपको कोई भी फॉर्म आपको फिल करना होता है तो ABC ID number उसमें लगता है। इसके बिना आपको एग्जाम फॉर्म आप फिल नहीं कर पाएंगे, ना एग्जाम दे पाएंगे, ना एडमिशन ले पाएंगे। तो आपको मैंडेटरी है ज़्यादातर ये आपको 12 अंकों का ABC ID number. यहाँ पर कोई इन्फॉर्मेशन अगर यहाँ पर मिसमैच आपको अगर होती है तो आपको घबराना नहीं है, क्योंकि बाय the way कभी सर्वर की वजह से यहाँ पर जो आधार कार्ड पे आपकी डिटेल है वो यहाँ पर ABC ID में नहीं फेच हो पाती है। तो आपको घबराना नहीं है, आपका ABC ID number important है, आपको ABC ID number आपको यहाँ पर फिल करना है। और बहुत से स्टूडेंट ABC ID को डिलीट करने तो दोस्तों ABC ID number change नहीं होता है, ABC ID number वही रहेगा, चाहे आप कितनी बार भी डिलीट कर लोगे लेकिन ABC ID number change नहीं होगा। तो आपको घबराना नहीं है कि हमने फिर यहाँ पर नाम चेंज किया या डेट ऑफ बर्थ चेंज किया तो हमारा ABC ID number वही है, तो ABC ID number तो वही रहेगा। अब आपके यहाँ पर चेंज नहीं होगा ABC ID number एक बार जनरेट हो जाने के बाद। तो आपको इस यहाँ पर आपको मैं बता दिया, ये इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पर जानकारी है, कुछ आपके लाइफ में काम आएगी। तो दोस्तों आपको यहाँ पर मिल गया, अब हमारा ABC ID card generate हो गया। अब यहाँ पर डाउनलोड करने का दोस्तों आपको यहाँ पर डाउनलोड का आइकन मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर दोस्तों आपको ये फाइल में आपके डाउनलोड जाता है आपका PDF में। आप अब चीज़ को कहीं से भी प्रिंट करके आप अपने यूनिवर्सिटी या कॉलेज में इसको जमा कर सकते हैं। आप इसको बनाने से पहले, बनाने के बाद दोस्तों आपको यूनिवर्सिटी या कॉलेज में जमा करना होता है, ये अपने पास आपको नहीं रखना है। जब जमा करेंगे तभी आपका जो डाटा है कॉलेज यूनिवर्सिटी वाले आपका इसमें सेव करेंगे। अगर आप यहाँ पर ABC ID card को बना लिए हैं और अभी तक यूनिवर्सिटी कॉलेज में जमा नहीं किए हैं तो आपको गलत फहमी है दोस्तों। यहाँ पर बनाने के बाद अपने ABC अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी में आपको जमा करना होता है। तो I hope दोस्तों मेरी वीडियो आपको कुछ पसंद आई होगी, मेरी जानकारी। तो आपको मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को प्रेस करना, इससे ऑनलाइन अपडेट आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं नए टॉपिक पे नई जानकारी पे।